प्रदेश के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को गोपनीयता की विधिवत रूप से राजभवन में शपथ दिलाई। इस मौके पर अजय कुमार ने लोक सेवा आयोग और जयप्रकाश काल्टा ने आयोग के सदस्य के रूप में शपथ ली। वहीं इस मौके पर प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि आयोग पारदर्शिता के साथ काम कर रहा है और नए अध्यक्ष और सदस्य के बनने से आयोग तेजी से काम करेगा।
Himachal Pradesh public service commission का बहुत अच्छा नाम है पूरे देश भर में। पारदर्शिता के साथ यहाँ पहले से काम होता रहा है, आगे भी होता रहेगा। अब सिर्फ इतना है कि नए मेंबर और नए मेंबर के साथ चेयरमैन की एक जिम्मेवारी यहाँ पर जिन लोगों को दी गई है, आ, वो लोग आगे इस प्रक्रिया को जो आज से पहले चल रही थी हिमाचल प्रदेश में पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से लोगों की जो चयन की जो प्रक्रिया होती है उसको आगे जो है वो पारदर्शिता के साथ जिस तरह से चल रही थी उस तरह से काम करते रहे।
कि, कि आयोग का पद एक संवैधानिक पद है, तो मैं पूरी पारदर्शिता के साथ प्रदेश में जो चयन होना है फेयर एंड तरीके से, जो आजकल के जो सबसे अच्छे व्यक्ति है उनको चुन के जाना चाहिए सरकार में काम करने के लिए, ये मैं ये कोशिश करूँगा।
हिमाचल प्रदेश लोकसभा आयोग के अध्यक्ष का पद सरकार ने मुझे उसके लिए चुना है। ये बहुत भारी मेरे ऊपर जिम्मेदारी है और बहुत बड़ा एक दायित्व मुझे हिमाचल प्रदेश सरकार और माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने सौंपा है, तो उसके लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय का बहुत बहुत आभार बताना चाहूँगा। और अभी इस समय मैं यही कह सकता हूँ कि पूरी कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी से अपना काम करूँगा। और हमारा हिमाचल प्रदेश का ये जो आयोग है ये अपनी ऑब्जेक्टिविटी, फेयर सिलेक्शन के लिए पहले से ही बहुत अच्छा कार्य हुआ है और बहुत मशहूर है इसमें। पर जो भी पारदर्शिता और लाने का स्कोप होगा सिलेक्शन प्रोसेस में और ऑब्जेक्टिविटी लाने का स्कोप होगा उसको और बढ़ाएंगे। पहले से ही बहुत अच्छा ये काम कर रहा है और ऐसा कुछ नहीं है कि ऑब्जेक्टिविटी नहीं है, बट और बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और जो भी प्रोजेक्ट्स या चले हुए हैं जहां भर्ती प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसेस शुरू हुआ है उसको एक्सपीडाइट करेंगे ताकि विभिन्न पदों पर जल्दी से जल्दी नियुक्तियां हों, सरकार की एफिशिएंसी बढ़े, क्योंकि जितना टाइम पद ज़्यादा खाली रहेगा तो।
चलिए बुलेटिन।